एक बार फिर आपके साथ एक खास रिपोर्ट लेकर के जुड़ चुकी हूँ। देखिए, आपको बता दें कि जिस तरीके से हम देख रहे थे कि राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा है वो जब से शुरू हुई है, कभी विपक्ष उन पर हमलावर दिखता है तो कभी खुद कांग्रेस पार्टी ही अपने इस यात्रा को लेकर के चर्चा में रहती है। एक बार फिर से ऐसा ही हुआ है, कांग्रेस पार्टी खुद अपने ही चर्चा को लेकर के इस पूरे मामले में इस वक्त जनता के सामने दिखाई दे रही है। देखिए, भारत जोड़ो यात्रा को कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है मोदी सरकार कह लीजिए या बीजेपी की नीति का सफाया माना जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम आपको बता दें तो देखिए, राहुल गांधी की जो ये नीति है, इस नीति ने ये बात तो बिल्कुल साफ कर दी है कि यहाँ पर माहौल बेहद ही तिलमिलाया हुआ है, क्योंकि देखिए बीजेपी की तरफ से भी वही काम हो रहे हैं जो यहाँ पर राहुल गांधी करते नजर आ रहे हैं। ऐसा हम नहीं, ऐसा कांग्रेस के नेतृत्व वाली ये पूरी पार्टी कह रही है, क्योंकि देखिए कांग्रेस का ये कहना है कि यहाँ पर जो है जैसे जैसे राहुल गांधी अपने भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के जिस जिस राह से गुजर रहे हैं, जिस गली में पहुँच रहे हैं, उस गली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुँच रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर डर का माहौल है कि कहीं उस जगह पर कांग्रेस अपनी मजबूती ना बना ले, इसलिए उसको कमज़ोर करने के लिए वहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद पहुँच रहे हैं। आपको बता दें कि अभी दक्षिण की तरफ जब राहुल गांधी गए तो उसके बाद हमने भी देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी दक्षिण की तरफ गए जनसभा को संबोधित करते हुए। उसके बाद देखा गया कि जैसे ही राहुल गांधी वहाँ से निकले उनके तुरंत बाद ही वो वहाँ पर पहुँचे। यानी कि जो यहाँ कांग्रेस पार्टी इल्ज़ाम लगा रही है कि यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद कांग्रेस की इस भारत जोड़ो यात्रा के सफल ना होने के लिए उसके पीछे पीछे लगे हुए हैं, क्या ये बात आपको सच्ची लगती है? क्योंकि देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हमने जो क्रम देखा है वो जनसभाएं संबोधित करते ही है चुनाव से पहले, लेकिन उस बीच में राहुल गांधी की तरफ से, उनकी पार्टी की तरफ से इस तरीके की प्रतिक्रिया आना क्या भाजपा के लिए एक संकेत है कि अब भाजपा का सफाया होने वाला है, चाहे कोई कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले। बहरहाल देखिए, मुद्दा आज का यही है कि यहाँ पर कांग्रेस का जो इस वक्त ये दिखाया जा रहा है कि कांग्रेस का भारत जोड़ो यात्रा जो है वो लगातार यहाँ पर सफल होता जा रहा है, और वहीं पर उनका आरोप है कि इससे भाजपाई डर गए हैं और यही वजह है कि भाजपाई भी उसी जगह पर जनसभाएं संबोधित कर रहे हैं जहाँ से ये यात्रा गुजर रही है।